हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel Sri art gallery में। दोस्तों आज के टॉपिक में मैं आप लोगों के बीच में कुछ इम्पोर्टेंट न्यू क्वेश्चन प्रेजेंट कर रहे हैं। ये क्वेश्चन आप लोगों के आगामी NET J R F, T G P G T interview और विजुअल आर्ट के कंपटीशन जैसे K V S, N V S, D S S B, R P S C, H TET आदि विजुअल आर्ट की एग्जामों के लिए यूजफुल साबित होंगे। तो आप लोग केयरफुली इन क्वेश्चनों को लर्न करिएगा और किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए और मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के हम लोग क्वेश्चनों को। दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध painting वाटर लिली किस भारतीय कलाकार की है, और आप लोगों के बीच में चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर थर्ड हो जाएगा ए रामचंद्रन। दोस्तों ए रामचंद्रन के प्रसिद्ध कृतियों में से एक कृति है वाटर लिली, जिसको हम जल कुमुदिनी के नाम से भी जानते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बताना चाहते हैं कि वेस्टर्न आर्ट के इम्प्रेशनिज्म कलाकार क्लोद मोने के द्वारा भी एक painting वाटर लिली, जिसको हम कुमुदिनी के फूल सीरीज के नाम से जानते हैं, जिसको क्लोद मोने ने निर्मित किया था। परंतु क्लोद मोने एक वेस्टर्न आर्ट अर्थात यूरोपीय कला में बहुत ही फेमस कलाकार हैं, जिनके द्वारा ये निर्मित किया गया था। परंतु अगर भारतीय कलाकार के परिप्रेक्ष्य में बात की जाए वाटर लिली किसने निर्मित किया, तो आप लोगों का आंसर होना चाहिए ए रामचंद्रन। यहाँ पर ए रामचंद्रन आया है तो आप लोग जान लीजिए कि ए रामचंद्रन का पूरा नाम जो था वो अच्युतन रामचंद्रन नायर, जिनका जन्म केरल में 1935 ईस्वी में हुआ था। और ए रामचंद्रन समकालीन भारत के प्रसिद्ध कलाकारों में से एक माने जाते हैं, जिन्होंने कला की शिक्षा कला भवन शांति निकेतन से प्राप्त किए थे और ये अपने बड़े कैनवास के चित्रों के लिए काफ़ी फेमस कलाकार माने जाते हैं। ए रामचंद्रन की एक बहुत ही फेमस कृति है जो कि अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता है, वो है ययाति श्रृंखला। तो ध्यान दीजिएगा, ययाति श्रृंखला किसकी कृति है, तो ए रामचंद्रन की। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आप लोगों को आंसर मिल चुका होगा। बढ़ते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि सोहराब और कोहबर किस राज्य की कला है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान दीजिएगा और इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, झारखंड। दोस्तों सोहराब और कोहबर जो कला है वो झारखंड राज्य की है। यहाँ पर बताना चाहते हैं कि सोहराब और कोहबर जो कि झारखंड हजारीबाग की लोक कला के रूप में बहुत ही फेमस हुई है। और दोस्तों यहाँ पर झारखंड को किसी भी क्षेत्र में मिलने वाला पहला जीआई टैग जो है वो सोहराब कोहबर के रूप में प्राप्त हुआ है। और सोहराब कोहबर एक बहुत ही फेमस कला तब हो जाती है और इसका स्वतंत्र अस्तित्व तब मिल जाता है जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने प्री कार्यक्रम मन की बात में इस कला के बारे में चर्चा किए थे। उसके तात्पर्य से ये कला और भी फेमस हो जाती है और इसको हाल ही में जियोग्राफिकल इंडेक्स अर्थात जीआई टैग में भी शामिल किया गया है सोहराब और कोहबर कला को। तो सोहराब कोहबर को आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर फोर होगा। आइए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि लोकप्रिय कलाधर्मी डॉक्टर अभिनव गुप्त, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, किस विश्वविद्यालय के असिस्टेंट प्रोफेसर थे? दोस्तों जो डॉक्टर अभिनव गुप्त थे एक बहुत ही फेमस लोकप्रिय कलाधर्मी के रूप में जाने जाते हैं और ये प्रसिद्ध साहित्यकार और कलाविद डॉक्टर जगदीश गुप्त के पुत्र थे और ये बहुत ही फेमस आर्टिस्ट के रूप में जाने जाते हैं। दोस्तों डॉक्टर जो अभिनव गुप्त थे, अभी हाल ही में इनका छप्पन वर्ष की उम्र में ही इनकी मृत्यु हो गई और ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय के असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में जाने जाते हैं। इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि उदयगिरी की गुफा मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है उदयगिरी की गुफा। अगर आप लोगों को मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में क्वेश्चन पुटअप किया गया है तो उदयगिरी की गुफा जो है वो मध्य प्रदेश के विदिशा में स्थित ये गुफा मानी जाती है, जो कि बहुत ही फेमस है। यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहते हैं कि अगर उदयगिरी और खंडगिरी की गुफा अगर आप लोगों से पूछा किया जाए तो ये उड़ीसा में फेमस है, उदयगिरी और खंडगिरी की गुफा, जो कि जैन धर्म से रिलेटेड है। परंतु यहाँ पे सिंगल उदयगिरी की गुफा पुट किया जाए तो ये मध्य प्रदेश के विदिशा में स्थित है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर टू होगा। आइए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि कोदंड का शाब्दिक अर्थ होता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कोदंड का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो राइट आंसर थर्ड हो जाएगा, धनुष। दोस्तों भगवान श्री राम ने जिस धनुष को लिया उसको ही उसको कोदंड के रूप में जानते हैं, अर्थात कोदंड का शाब्दिक अर्थ जो होता है वो धनुष होता है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। आइए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध painting that obscure object of desire किसकी प्रसिद्ध painting है? वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करिएगा। दोस्तों तो इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट एम एफ हुसैन। दोस्तों एम एफ हुसैन की ये प्रसिद्ध कृतियों में से एक है जिसको एम एफ हुसैन ने that obscure object of desire शीर्षक से, से इस painting को निर्मित किया था। इस painting को इन्होंने वाटर कलर में निर्मित किया था, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। दोस्तों एम एफ हुसैन ने इस painting को 1982 ईस्वी में निर्मित किया था। यहाँ पर एम एफ हुसैन आए हुए हैं, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। एम एफ हुसैन का जो जन्म होता है वो 17 सितंबर 1915 ईस्वी को इनका जन्म होता है और इनकी मृत्यु जो होती है वो 9 जून 2011 को लंदन में हुआ था। और एम एफ हुसैन जो है भारत ही नहीं बल्कि विश्व के प्रसिद्ध कलाकारों में से एक माने जाते हैं, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। दोस्तों इस painting को that obscure object of desire, जिसको एम एफ हुसैन ने 1982 ईस्वी में निर्मित किया था और इन्होंने इस कृति को वाटर कलर में निर्मित किया था। तो क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर फर्स्ट होगा। आइए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे। दोस्तों अभी एनईपी अर्थात न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 लागू हुआ है और आप लोगों से शिक्षा से रिलेटेड क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है। उन्हीं में से हमारा आज का ये क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के जो अध्यक्ष होंगे वो भारत के प्रधानमंत्री होंगे। तो क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर 4 होगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि किसकी अध्यक्षता में एनईपी अर्थात न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 का मसौदा तैयार किया गया था। जी दोस्तों, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 की जो मसौदा तैयार किया गया था वो एक साइंटिस्ट थे के कस्तूरी रंजन, जो कि इसरो के प्रसिद्ध वैज्ञानिक के रूप में भी जाने जाते हैं। तो के कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता में ही न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 का मसौदा तैयार किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर 2 होगा। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध मूर्तिशिल्प सेंट जॉर्ज के मूर्तिकार कौन हैं, और आप लोगों के बीच में 4 ऑप्शन दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 9 के राइट आंसर जो हो जाएगा वो फोर्थ हो जाएगा, दोनातेल्लो। दोस्तों दोनातेल्लो के प्रसिद्ध मूर्तियों में से एक मूर्ति है सेंट जॉर्ज, जिसको दोनातेल्लो ने निर्मित किया था, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूनेस्को के सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल बाउल क्या है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा, बाउल। तो क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा लोक गायन। दोस्तों ये जो बाउल है ये तब बहुत ही फेमस हो जाती है जब स्वामी विवेकानंद सांस्कृतिक विरासत सूची में जब इस बाउल को शामिल किया गया तो इसकी लोकप्रियता और भी बढ़ जाती है। यहाँ पर हम बताना चाहते हैं कि जो बाउल है वो पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के प्रसिद्ध लोक गायन के रूप में जानी जाती है और इसको यूनेस्को के सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। तो आप लोगों से क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है और ये लेटेस्ट सारे घटनाएं हैं जो कि आप लोगों के बीच में प्रेजेंट किए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का राइट आंसर टू होगा। आइए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि पद्मश्री सोनम सेरिंग लेप्चा का हाल ही में निधन हो गया, किस कला विधा से संबंधित थी? दोस्तों पद्मश्री सोनम सेरिंग लेप्चा जो हैं, जिनका भी हाल में निधन हो गया, वो भारत की प्रसिद्ध संगीत अभिनेत्री के रूप में जानी जाती हैं। इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का राइट आंसर फर्स्ट होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि टेराकोटा किस भाषा का शब्द है? दोस्तों टेराकोटा यहाँ पे शब्द आया है और ये टेराकोटा होता क्या है, इस बात को भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। दोस्तों टेराकोटा जो होता है पकी मिट्टी के बर्तन बनाने की एक कला होती है। जब आप लोग देखते होंगे जो भी मिट्टी के पके खिलौने होते हैं या मूर्तियाँ होती हैं या दिए होते हैं या घड़े होते हैं, मटके होते हैं या साजो सामान की वस्तुएं तैयार की जाती हैं, रख रखाव की वस्तुएं जो मिट्टी से पकाकर तैयार की जाती हैं, उसी को हम टेराकोटा कहते हैं। टेराकोटा दोस्तों ये 1200 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर कच्ची मिट्टी को जब पकाकर खिलौने तैयार किए जाते हैं उसी को हम टेराकोटा कहते हैं और इसको 1200 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर पकाया जाता है। दोस्तों टेराकोटा ये जो भाषा है ये इतालवी भाषा है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का राइट आंसर फोर हो जाएगा इतालवी। यहाँ पर अभी लेटेस्ट में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर का टेराकोटा, जिसको ज्योग्राफिकल इंडेक्स अर्थात जीआई टैग में शामिल किया गया है। दोस्तों गोरखपुर उत्तर प्रदेश का जो टेराकोटा है बहुत ही फेमस है और यहाँ के पकी मिट्टी के खिलौने, मूर्तियाँ, दिए, घड़े बहुत ही फेमस हैं और बहुत ही सुंदर कलाकारी देखने को मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का राइट आंसर फोर हो जाएगा, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अवध बिन हसन जामी, जिनका अभी हाल ही में अर्थात 11 जुलाई 2020 को निधन हो गया, किस कला में प्रसिद्ध थे? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, अवध बिन हसन जामी जो थे वो भारत के प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट के रूप में जाने जाते हैं, जिनका 11 जुलाई 2020 को अभी हाल ही में निधन हो गया। और आप लोग से क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है क्योंकि ये भारत के बहुत ही फेमस कार्टूनिस्ट के रूप में जाने जाते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध चित्र डॉटर ऑफ द सॉइल किसकी कृति है? वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट, सुधीर रंजन खास्तगीर की प्रसिद्ध कृतियों में से एक कृति है डॉटर ऑफ द सॉइल, इन्हीं के द्वारा ये निर्मित किया गया था। दोस्तों सुधीर रंजन खास्तगीर आया है तो सुधीर रंजन खास्तगीर जो थे वो कलागुरु अवनींद्रनाथ और नंदलाल बोस के प्रसिद्ध शिष्यों में से एक माने जाते हैं सुधीर रंजन खास्तगीर। सुधीर रंजन खास्तगीर का जो जन्म होता है वो 24 सितंबर 1907 ईस्वी को चिटगांव बांग्लादेश, जो कि वर्तमान में बांग्लादेश में स्थित है, वहाँ पर इनका जन्म होता है। दोस्तों सुधीर रंजन खास्तगीर के जो पूर्वज थे उनको खास्तगीर की उपाधि जो दिए थे वो मुगलों ने दिया था और खास्तगीर का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो हिंदू वैद्य होता है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। और सुधीर रंजन खास्तगीर वो नंदलाल के प्रिय शिष्यों में से एक थे, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध चित्र अनारकली के चित्रकार कौन है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में टेस्ट के रूप में प्रोवाइड करिए। जो भी क्वेश्चन का सबसे पहले आंसर देगा उसका अनाउंस अगले वीडियो में किया जाएगा। तो ये रहे आज के हमारे क्वेश्चन, आप लोग ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर प्रोवाइड करिए। ये आप लोगों के एक छोटा सा टेस्ट के रूप में इस क्वेश्चन का आंसर आपसे जानना चाहते हैं। दोस्तों पिछली सीरीज क्वेश्चन में मैंने आप लोगों से टेंथ नंबर का क्वेश्चन पुटअप किया था, जिसके कमेंट आप लोगों से प्रोवाइड करने के लिए बोला गया था। आप लोगों के बीच में टेंथ नंबर का क्वेश्चन प्रेजेंट किया गया था कि निम्न कलाकारों में से कौन उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध दृश्य चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं, और आप लोगों के बीच में चार ऑप्शन दिया गया था। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ, सतीश चंद्र। दोस्तों सतीश चंद्र जो हैं वो उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध कलाकारों में से एक प्रसिद्ध दृश्य चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। तो जिन चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं, जिन लोगों ने सतीश चंद्र को टिक किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। वैसे सभी लोगों ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया है, तो आप लोग अपने आंसर को मिला लीजिए। और इस क्वेश्चन का सबसे पहले जो उत्तर दिए थे वो दिए थे सिद्धार्थ त्रिपाठी ने। तो सिद्धार्थ त्रिपाठी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। उसके बाद अमन प्रताप सिंह ने दिया बहुत ही जल्दी, और इंडिया भारत ने, इन तीनों लोगों ने बहुत ही जल्दी आंसर दिया और सटीक आंसर दिया था। तो आप लोग इसी प्रकार से इस सीरीज में जो क्वेश्चन आप लोगों से पुटअप किया गया है आप लोग भी इसके आंसर प्रोवाइड करिए। तो हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।